YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में आपको ले चलते हैं, जहाँ पर ओबीसी राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित कर रहे हैं कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी।
उन सब मुद्दों पे हम आपके साथ खड़े दिखाई देंगे। आप सबका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आप दूर दूर से आए हैं। आप हिंदुस्तान की शक्ति हो। कांग्रेस पार्टी के साथ मिलकर हम आगे बढ़ेंगे। दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।
तो इस वक्त राहुल गांधी दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम से ओबीसी महासम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। यहाँ पर आपको बता दें कि दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में होने वाले सम्मेलन का आयोजन कांग्रेस के ओबीसी विभाग की ओर से किया जा रहा है। और यहाँ पर बता दें कि सम्मेलन में ओबीसी समाज अपने मुद्दों को राहुल गांधी के समक्ष उन्होंने रखा और यहाँ पर राहुल गांधी ने ओबीसी वर्ग के जितने भी लोग हैं उनकी समस्याएँ सुनी और कहीं ना कहीं 2019 के लोकसभा चुनावों के तहत ही ओबीसी वर्ग को अपनी ओर आकर्षित करने का ये एक एजेंडा, ये एक तकनीक और दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम से राहुल गांधी जिन्होंने ओबीसी सम्मेलन को संबोधित किया। तो यहाँ पर आपको बता दें कि राहुल गांधी ने 23 अप्रैल को दलित समाज के एक सम्मेलन को संबोधित किया था। इसके साथ ही पार्टी ने संविधान बचाओ अभियान की शुरुआत भी की थी। तो यहाँ पर आपको बता दें कि राहुल गांधी दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम से ओबीसी सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। 2019 के लोकसभा चुनाव नजदीक है, वो ऐसे में ओबीसी वर्ग को अपनी ओर आकर्षित करने का ये एक जरिया है। सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे और यहाँ पर बीजेपी सरकार पर कहीं ना कहीं हमलावर होते हुए नजर आए हैं राहुल गांधी कि पिछले चार साल में बीजेपी ने क्या कुछ किया है ओबीसी वर्ग के लिए, ये उन्होंने गिनाया। और साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि उनके कार्यकाल में ओबीसी वर्ग के लिए क्या कुछ किया गया और आने वाले 2019 के लोकसभा चुनावों के बाद अगर कांग्रेस पार्टी बनती है, कांग्रेस की सरकार बनती है, तो वो ओबीसी वर्ग के लिए क्या करेंगे।